हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Faiz Ansari Nisha rasoi. आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे chana jor garam की snacks. तो आज बहुत इजीली और झटपट बनने वाली है, घंटों पकाना नहीं है हमें इसे, बस जल्दी से बना लेते हैं बगैर टाइम वेस्ट करे हुए। तो चलते हैं और देख लेते हैं कैसे बनते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले लेंगे हम एक कप चने और यहाँ पर आधा कप, तो यहाँ पर टोटल हमारा डेढ़ कप चने इसके अंदर डाले हैं। तो ये देसी चने हैं, ज़्यादा काले नहीं होने चाहिए, जो जिसका डार्क कलर होता है, तो यहाँ नॉर्मली कलर होना चाहिए चनों का, और ज़्यादा छोटे भी नहीं होने चाहिए। तो यहाँ पर मैंने देसी चने रख लिए हैं और अच्छे से बस इसे निकाल लिया। जितने आपकी ज़रूरत हो आप इतना बनाएं, इसे आप स्टोर भी कर सकती हैं। इतने अच्छे snacks बनते हैं इसके माशाल्लाह से, चटपटे। तो चलते हैं, वहाँ पर गैस पे हमारा पानी गर्म हो रहा है। तो यहाँ पर हमने कहा था जैसे हमें घंटों भिगोने नहीं है, तो डायरेक्टली हमने पानी गर्म कर लिया है। अब इसके अंदर छोड़ दिया अपने चने। तो देखिए चने यहाँ पर हमने रख दिए हैं। अब जैसे जैसे मैं आपको दिखाऊंगी, लीड लगा के पहले कवर कर देती हूँ ताकि जल्दी से पानी इसका गर्म हो जाए। तो जैसे जैसे इसका पानी गर्म होने लगेगा और चने वापस से ऊपर आने लगेंगे, जैसे ये नीचे गए हैं वैसे ही ये खुद से ही ऊपर आ जाएंगे। अब हमें यहाँ पर कम से कम इसे पंद्रह से बीस मिनट पकाना है बिल्कुल स्लो फ्लेम पर। तो मैं आपको ये चीज़ दिखा दूँ, आप इस पर नोट कीजिए, जैसे जैसे यहाँ पर पानी गर्म हो रहा है, पानी के अंदर बॉईल आना चालू हो रहा है, वैसे वैसे हमारे चने ऊपर की साइड आ रहे हैं। अब जैसे ही ऊपर की साइड आ जाएंगे तभी हम इसको लीड लगाकर कवर करेंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर। और फ्लेम हाई नहीं करेंगे, स्लो फ्लेम रखेंगे। हमने इसमें नमक नहीं डाला, सोडा नहीं डाला, कुछ नहीं डाला। यहाँ पर नॉर्मली हमने पानी के अंदर डाल के रख दिया था। तो देख सकते हैं आप माशाल्लाह से चने सारे इसके ऊपर आ रहे हैं। तो ये खुद से ही ऊपर आएंगे और यहाँ पर जैसे ये ऊपर आएंगे तो ये प्रोसेस हमें जब करना है जब सारे चने नीचे से तले से ख़त्म हो जाएं और ऊपर की साइड आ जाएंगे तो हम इसे लीड लगा के कवर कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए कितना टाइम बचा हमारा। जैसे ओवरनाइट भिगोना होते हैं चने, हम वो भी नहीं भिगो रहे हैं और हमें <laughs> दो घंटे, चार घंटे, सात घंटे वो भी नहीं भिगो पा रहे, तो हमें डायरेक्टली चनों को डाल दिया है पानी के अंदर। तो यहाँ पर सारे चने माशाल्लाह देखिए मेरे ऊपर आ चुके हैं। अब यहाँ पर बॉईल अच्छे से आना चालू हो गया है। गैस का फ्लेम यहाँ पर आपको स्लो रखना है, ये प्रोसेस आपको हाई फ्लेम पे बिल्कुल नहीं करना है। अब लगा के रख देते हैं लीड। तो यहाँ पर पंद्रह से बीस मिनट भी लग सकते हैं, पच्चीस मिनट भी लग सकते हैं। तो देखिए यहाँ पंद्रह से बीस मिनट बाद मैंने खोल के देखा तो चने हमारे सिर्फ हमें इतना ही कुक करना है, ज़्यादा फुल कुक नहीं करना। तो देखिए यहाँ पर हमारे इस तरह बनकर तैयार हो गए। आप इस तरह बनाएंगे तो इसमें ज़बरदस्त टेस्ट आता है। हम इसे नहीं पकाएंगे कुकर में, नहीं लीड लगाएंगे, सीटी लगाएंगे, कि मतलब सीटी लगाकर इसे पकाना है एंड टू एंड। तो देखिए यहाँ पर हमने लीड लगा, बस पंद्रह से बीस मिनट लीड लगा के पकाता। अब हमें क्या करना है, इसे बिल्कुल भी हवा नहीं लगानी। इसमें ज़्यादा टेस्ट आता है क्योंकि ये फुल कुक नहीं है, सिर्फ हाफ कुक है ये। तो हाफ कुक हमारे हो चुके हैं और हाफ कुक करेंगे हम फ्राई बाद में। अब हमें मेन प्रोसेस क्या करना है, तो इसलिए कहती हूँ वीडियो को फुल वॉच कीजिए ताकि एक भी पार्ट आपका मिस ना हो पाए।
अब हमें इसे छोड़ देना है, इसको कोई डिस्टर्ब नहीं करना, बस इसे छोड़ देंगे। डबल टावल के अंदर मैंने मोटा टावल ले लिया है और इसे रख दिया है, नीचे भी टावल बिछा दिया है। तो इसे काउंटर पे छोड़ देते हैं और मिलेंगे इससे सुबह। तो देखिए माशाल्लाह से यहाँ पर हमारा दूसरे दिन मैंने अपने चने खोले टावल से और निकाले। एक होता है हम कुकर के अंदर सीटियाँ लगाते हैं तो उसमें ज़्यादा टेस्ट तो आता है, लेकिन वो मज़ा नहीं आता जो मज़ा इसके अंदर आता है। तो आप देख सकते हैं खुद से माशाल्लाह इसका चने का जो साइज़ है वो थोड़ा डबल हो गया है माशाल्लाह से, थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा। और ये सॉफ्ट भी हो गए। हमने गरम गरम एकदम निकाल के पानी से और फ़ौरन से टावल में बंद कर दिए थे। तो इस तरह बनाकर खाए, इसमें ज़्यादा टेस्ट आता है और बहुत ज़्यादा अच्छे भी लगते हैं। तो माशाल्लाह बहुत ही यम्मी लगेंगे इस तरह बनाकर खाएंगे। तब हमें क्या करना है, हमें इस तरह चने रखेंगे अलग अलग थोड़ा सा। आप कोई भारी चीज़ ले लें जिससे हमें इन चनों को चपटा करना है। आप इस तरह भी बना के खा सकते हैं, लेकिन chana jor garam इस तरह ही बनता है। तो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बेल आइकन का बटन याद से दबाने दबा देना सॉरी, और हाँ लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। तो देखिए मैं स्टेप बाय स्टेप आपको दिखा रही हूँ। तो मैंने इस तरह का कप ले लिया है स्टील का और उसे इस तरह से चपटा कर रही हूँ। तो मैं इस तरह से चपटा कर लेना है, जैसे मैं चपटा कर रही हूँ वैसे ही आप वीडियो सब्सक्राइब भी कर लेना। तो बहुत बहुत मेहरबानी होगी, आप मेरे यूट्यूब फैमिली बन जाएंगे। तो तो सारे हमें इसी तरह कर लेने हैं। थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन टेस्ट बहुत ज़बरदस्त आएगा माशाल्लाह से इसके अंदर। तो इसे सिर्फ हमें यहाँ पर हवा में छोड़ दें, पंखे की हवा में। तो यहाँ पे एक घंटे में ही थोड़ा सा सेट हो जाते हैं। इसके अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं है। आप सोचेंगे पानी होगा, बिल्कुल भी पानी नहीं है। ये एक घंटे में ही अगर आप ये ये प्रोसेस आप धूप की टाइम कर रहे हो, मतलब सर्दी के टाइम कर रहे हो तो फिर आपको धूप में रखना पड़ेगा, और गर्मी के टाइम कर रहे हो तो आप ये पंखे में रख सकते हैं। तो ये घर में ही अगर आप इसे छोड़ देंगे रसोई में तो एक घंटे में खुद से सेट हो जाता है और फ्राई होने के लिए बिल्कुल तैयार हो जाता है। लेकिन मैं फ़िलहाल इसको इस काम को करके जा रही हूँ बच्चों को लेने, क्योंकि मैं ज़्यादातर रेसिपी जब बनाती हूँ जब बच्चे स्कूल गए हुए होते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने सारे इस तरह तैयार कर लिए माशाल्लाह से। तो मेरी सारी यहाँ पर बनके chana jor garam तैयार हो चुके हैं। अब चलेंगे इनको फ्राई करने के लिए। तो फ्राई के लिए हम डायरेक्टली इसे कढ़ाई में नहीं डालेंगे, एक छलनी रखेंगे तब हम डालेंगे इसे एक कढ़ाई के अंदर। तो देखिए यहाँ पर हमारा chana jor garam माशाल्लाह से बहुत अच्छे से बढ़िया से हो चुका है। तो इसे हमें हवा लगानी बहुत ज़रूरी है, वरना ये चीज़ हमारी कढ़ाई के अंदर फैल जाती है। तो हम क्या करेंगे, एक छलनी रखेंगे, उस छलनी के अंदर डायरेक्टली हम नहीं डालेंगे, एक छलनी में डालेंगे। इस तरह का आप कोई भी रख लीजिए। और हमारे जो chana jor garam है वो इसके अंदर हम डाल देंगे थोड़े थोड़े करके। थोड़ा झाग आएंगे, उससे आप टेंशन ना लें।
तो बस इसे इसी तरह सेकेंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। स्टार्टिंग में पहले हाई करेंगे, जब आपको लगे तो थोड़ा सा लो कर दें। बस यहाँ पर हमारा देखिए इस तरह बनकर तैयार हो चुका है। एक बेंच हमारा सिक चुका है। तो सारा इसी तरह सेक लेते हैं। माशाल्लाह से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और खस्ता बने हैं हमारे Chana Jor Garam. तो हम इसे फुल मसाले का बनाएंगे। और जो एक्स्ट्रा ऑयल आप चाहें तो इसे डायरेक्टली टिश्यू पेपर पे भी निकाल सकते हैं। यहाँ पे डालेंगे हम हाफ टी स्पून चाट मसाला, वन फोर टी स्पून काली मिर्च का पाउडर, वन फोर टी स्पून भुना कुटा ज़ीरा और हाफ टी स्पून डालेंगे, हाफ टी स्पून से भी नमक डाल रही हूँ, काला वाला बहुत कम, और आधे चम्मच यानी वन फोर टी स्पून से भी कम डाल रही हूँ वाइट नमक, रेगुलर नमक है। और हाफ टी स्पून डाल दें इसमें मिर्च। तो मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं, लेकिन मैं चाट मसाला डाल रही हूँ तो यहाँ में खटाई डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है या आप डालना नहीं चाहते तो आप यहाँ पे आमचूर पाउडर यानी कि खटाई डाल सकते हैं। उससे बहुत ज़बरदस्त टेस्ट आता है, उससे बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगती है, ये बहुत ज़्यादा बढ़िया लगती है snacks chana jor garam. तो यहाँ पर इस तरह मैंने बनाया है। और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं, मुझे बताएं मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। तो देखिए अब Chana Jor Garam बनकर तैयार हो चुका है माशाल्लाह निशा की रसोई के अंदर। तो बहुत जल्दी बन जाता है, बहुत बच्चों को पसंद भी आता है। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखना।